हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त सुभाष और आप देख रहे हैं Subh Prediction. दोस्तों आज की इस नई वीडियो में आप सभी को स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं अभी जो चल रहा है बिग बैश लीग 2022 और 23, इसका जो छत्तीसवां मुकाबला मेलबर्न रेनेगेड्स और एडिलेड स्ट्राइकर्स के बीच में खेला जाएगा। मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ इन दोनों टीम में से इस match को कौन सी टीम विन करेगा, इस match में क्या कुछ होने वाला है, मैं आपको आगे चल के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इसलिए दोस्तों आप हमारे साथ इस वीडियो में आखिरी तक जुड़े रहिए और यार इस match में क्या क्या होने वाला है उसके बारे में जान लीजिए। अब दोस्तों आगे चलते हैं और शुरू करते हैं। दोस्तों ये match इंडियन टाइम के हिसाब से 10 जनवरी 2023 को दो बजकर दस मिनट पे शुरू होता हुआ दिखेगा। दोस्तों इस match में ये जो दोनों टीम आमने सामने लड़ने वाले हैं, इन दोनों ही टीम का एक कॉमन चीज ये है कि इन्होंने इस बिग बैश लीग में टोटल आठ आठ match खेल चुके हैं। यहाँ पे आप मेलबर्न रेनेगेड्स को देखोगे तो इन्होंने इस वाली सीजन में आठ match खेल चुके हैं। इन आठ match में से चार match ही बढ़त हासिल किए हैं, बाकी का जो चार match में इनको हार झेलना पड़ा है। match में इनका जो पॉइंट टेबल की पोजीशन है ये पांच नंबर में आते हैं। बाकी एडिलेड स्ट्राइकर्स ने भी इस वाली सीजन में आठ match खेल चुके हैं, इन्होंने भी उस आठ match में से चार match में ही जीत हासिल किए हैं। बाकी इनको भी चार match में हार झेलना पड़ा है। इनका जो match की पॉइंट टेबल की पोजीशन है ये चार नंबर में आते हैं। अब दोस्तों पिच रिपोर्ट के ओर चलते हैं। उससे पहले क्या आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन किए हैं? ज्वाइन नहीं किए हैं तो आप बहुत बड़ा भूल कर रहे हैं। क्यों यार आप जानबूझ के खुद का ही लॉस करवा रहे हो? खाली match को देखने से काम नहीं चलता है यार, उस match में से ढेर सारा प्रॉफिट निकले तो, तो ही मजा आएगा। प्रॉफिट पाना है तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। अब यार देर किस बात की, यार नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट बॉक्स में लिंक मिलेगा, वहां से ज्वाइन हो जाइए। बाकी हमारे इस वीडियो को एक लाइक भी कर देना और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना यार। आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है, आपको ढेर सारा प्रॉफिट हो ऐसा ऐसा वीडियो बनाने के लिए। अब दोस्तों पिच के रिपोर्ट के बारे में देख लेते हैं। दोस्तों ये match Adelaide ओवल स्टेडियम में खेला जाएगा, जो कि एडिलेड स्ट्राइकर्स की होम ग्राउंड है। इस वाली मैदान में बिग बैश लीग के टोटल चौसठ मैचेस खेले जा चुके हैं। इन चौसठ match में से यहाँ पे पहले बैटिंग करने वाली टीम छत्तीस match में जीत हासिल किए हैं, तो यहाँ पे सेकंड बैटिंग करने वाली टीम सत्ताईस match में जीत हासिल किए हैं। बाकी एक match का कोई रिजल्ट नहीं है। यहाँ पे पहले इनिंग्स का जो एवरेज स्कोर है एक सौ पैंसठ देखने को मिला है और सेकंड इनिंग्स का जो एवरेज स्कोर है एक सौ पैंतालीस देखने को मिला है। इन दोनों ही इनिंग्स के बीच में जो एवरेज स्कोर का गैप है वो बीस रन का गैप है। बाकी अभी का जो सीजन चालू है इसमें से यहाँ पे चार match खेले गए थे। उन चार match में से यहाँ पे पहले बैटिंग करने वाली टीम दो match में जीत हासिल किए हैं और चेस करने वाली टीम दो match में जीत हासिल किए हैं। बाकी पिच की बिहेवियर की बात करेंगे तो ये बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों के लिए ही सुइटेबल है। दोस्तों यहाँ पे बल्लेबाज इजीली सेट हो जाते हैं और अच्छा स्कोर भी बना लेते हैं। बाकी गेंदबाजों का भी यहाँ पे बहुत बढ़िया प्रदर्शन देखने को मिलता है। दोस्तों यहाँ पे गेंदबाज लाइन और लेंथ से बॉलिंग करेंगे तो बल्लेबाज बहुत बड़ा स्कोर बना नहीं पाएंगे। दोस्तों यहाँ पे गेंदबाजों का गेंद सही से बैठेगा तो बल्लेबाजों को 20 ओवर तक का जो स्कोर 150 से 155 की स्कोर के अंदर ही रोक पाएंगे। बाकी दोस्तों बात कर लेते हैं इस match की सेशन के बारे में। ये सेशन को आप ध्यान में रखिएगा, आगे चल के आपको ये बहुत हेल्प करने वाला है। दोस्तों आपको यहाँ पे पहले छह ओवर पावर प्ले का रहता है, उसमें चालीस रन देखने को मिलेगा।
दस ओवर तक आपको पैंसठ से अड़सठ की स्कोर देखने को मिलेगा। पंद्रह ओवर तक सौ से एक सौ पाँच की स्कोर देखने को मिलेगा। बीस ओवर तक का जो स्कोर रहेगा वो एक सौ पचास से एक सौ पचपन की स्कोर देखने को मिलेगा। अब यार देख लेते हैं बाउंड्री के डायमेंशन को। दोस्तों ये मैदान बड़ा मैदान है। यहाँ का जो सामने का स्ट्रेट बाउंड्री है वो पचासी मीटर का है। बाउंड्री का ऑफ साइड बहत्तर मीटर का है और चौरासी मीटर डीप मिड विकेट है। अब यार चलिए दोनों ही टीम के Playing11 को देख लेते हैं। दोस्तों एडिलेड स्ट्राइकर्स की Playing11 में से आपको दिखने वाले हैं Matthew Short, Rhein Gibson, Chris Lynn, Adam Hose, Colin de Grandhomme, Thomas Kelly, Harry Nelson. दोस्तों रशीद खान ऑन ड्यूटी में है, इनके जगह पर आपको कैमरन बॉयस खेलते हुए दिखेंगे। बाकी इनके बाद वेस अगर दिखेंगे, हैरी थॉर्नटन और इनके आखिरी में हैरी कैनवे दिखेंगे। अब यार एक बार मेलबर्न रेनेगेड्स की Playing11 को देख लेते हैं। इनके Playing11 में आपको दिखने वाले हैं Martin Guptill, Sam Harper, Shaun Marsh, Aaron Finch, Jack Welch, Mackenzie Harvey, Will Sutherland, Akeal Hosein, Tom Rogers, Kane Richardson और आखिरी में मुजीब उर रहमान खेलते हुए आपको नजर में आएंगे। अब दोस्तों इन दोनों टीम की हेड टू हेड को देख लेते हैं। दोस्तों हेड टू हेड की रिपोर्ट ये बयां करता है इन दोनों टीम के बीच में 16 match में आमना सामना हो चुका है। इसमें से एडिलेड स्ट्राइकर्स ने 10 match में जीत हासिल की है तो मेलबर्न रेनेगेड्स ने 6 match में जीत हासिल की है। इनके बीच में जो लास्ट के पांच टी ट्वेंटी match खेले गए थे उसमें से एडिलेड स्ट्राइकर्स ने तीन match में जीत हासिल किए हैं और मेलबर्न रेनेगेड्स ने दो match में जीत हासिल किए हैं। लास्ट के सीजन 2021-22 का जो बिग बैश लीग उसमें से इन दोनों टीम के बीच में दो बार आमना सामना हुआ है। उन दोनों match में से ये दोनों टीम एक एक match में जीत हासिल किए हैं। दोस्तों आज का पहला prediction में ये रहेगा, ये match मीडियम स्कोरिंग वाला match होगा। सेकंड prediction में दोस्तों फास्ट बॉलर सत्तर प्रतिशत विकेट लेते हुए आपको दिखेंगे। तीसरे prediction में दोस्तों दोनों ही टीम का ओपनिंग फेल होते हुए दिखेगा। अब दोस्तों बारी है ये जो दोनों टीम इस match में आपस में भिड़ रहे हैं, इन दोनों में से इस match को कौन सी टीम विन करने वाला है इसके बारे में बता देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे सारे चीज को एनालिसिस करने के बाद मुझे तो लगता है एडिलेड स्ट्राइकर्स इस match में विन करने वाला है। बाकी दोस्तों आपका क्या राय है हमारा कमेंट बॉक्स में आपका कीमती राय जरूर देना। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर अंत करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक जय हिंद।